हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम Employability Skills के 1st Year के एमसीक्यूज पढ़ रहे हैं तथा इस सीरीज में यह हमारा सेट नंबर 17 है। मुझे उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको समझ आ रहे होंगे। आज के इस मॉड्यूल में 20 क्वेश्चंस है जो कि आपके CBT एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं, तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। मेरे Channel old_skool में आपका स्वागत है। तो आइए अब बिना देरी किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Regular payment made by the employer to the employee is dash. यानी नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को नियमित डैश भुगतान किया जाता है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए अप्रेजल यानी मूल्यांकन, ऑप्शन बी डेट यानी ऋण, ऑप्शन सी लोन यानी ऋण, ऑप्शन डी सैलरी यानी वेतन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सैलरी यानी वेतन। हमारा अगला क्वेश्चन है, Deductions should be paid from the dash. यानी कटौती कहां से चुकानी चाहिए। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए ग्रोस सैलरी यानी कुल वेतन, ऑप्शन बी नेट सैलरी यानी निकासी वेतन, ऑप्शन सी अर्निंग्स यानी कमाई, ऑप्शन डी बेसिक सैलरी यानी मूल वेतन। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए ग्रोस सैलरी यानी कुल वेतन। हमारा अगला क्वेश्चन है, The government collects dash from the citizens. यानी सरकार नागरिकों से क्या वसूलती है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए लोन यानी ऋण, ऑप्शन बी टैक्स यानी कर, ऑप्शन सी डिडक्शंस यानी कटौतियां, ऑप्शन डी कन्वेयंस यानी प्रवास। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी टैक्स यानी कर। हमारा अगला क्वेश्चन है, Karthik has joined a new company. His salary is 3 lakh per year. This is his dash salary. यानी कार्तिक एक नई कंपनी में शामिल हो गया है। उसका वेतन वर्ष में 3 लाख है। यह उसका डैश वेतन है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए अप्रॉक्सीमेट यानी लगभग, ऑप्शन बी बेसिक यानी मूल, ऑप्शन सी नेट यानी निकासी, ऑप्शन डी ग्रोस यानी कुल। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ग्रोस यानी कुल। हमारा अगला क्वेश्चन है, Simon's company calculated the income tax and paid on behalf of him. This is called dash. यानी साइमन की कंपनी ने आयकर गणना की और उसके पक्ष में भुगतान किया। इसे डैश कहा जाता है। इसके ऑप्शंस है option A house rent allowance यानी घर किराया भत्ता, ऑप्शन बी इंटरेस्ट यानी ब्याज, ऑप्शन सी टीडीएस यानी टीडीएस, ऑप्शन डी एनपीएस यानी नेशनल पेंशन सिस्टम। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी टीडीएस यानी टीडीएस।
हमारा अगला क्वेश्चन है, The amount put aside without being spent is dash. यानी डैश बिना खर्च किए अलग रखी गई राशि है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए सेविंग्स यानी बचत, ऑप्शन बी बिल यानी बिल, ऑप्शन सी टैक्स यानी कर, ऑप्शन डी डिडक्शंस यानी कटौतियां। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए सेविंग्स यानी बचत। हमारा अगला क्वेश्चन है, Money put aside for a big expense many years from now is dash saving. यानी बड़े व्यय के लिए अलग रखी गई धनराशि जो बहुत साल बाद हो डैश कहलाती है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए लॉन्ग टर्म यानी लंबी अवधि, ऑप्शन बी गोल यानी लक्ष्य, ऑप्शन सी वेकेशन यानी छुट्टी, ऑप्शन डी डॉक्टर यानी डॉक्टर। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए लॉन्ग टर्म यानी लंबी अवधि। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which among these is not good saving habit? यानी इनमें से कौन सी अच्छी बचत आदत नहीं है? इसके ऑप्शंस है option A shopping on websites यानी वेबसाइट पर खरीदारी करना, option B tracking your expenses यानी अपनी खर्चों का पता लगाना, ऑप्शन सी क्लियरिंग गोल्स यानी लक्ष्यों को साफ करना, option D saving money in bank यानी बैंक में पैसे बचाना। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A shopping on websites यानी वेबसाइट पर खरीदारी करना। हमारा अगला क्वेश्चन है, Rajesh wants to save 6,000 every year for his old age. How much should he save every month? यानी राजेश को हर साल अपनी बुढ़ापे पर्याप्त छह हजार बचाने की इच्छा है। हर महीने उन्हें कितना बचाना चाहिए? इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए एक सौ, ऑप्शन बी पांच सौ, ऑप्शन सी पचास, ऑप्शन डी छह हजार। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पांच सौ। हमारा अगला क्वेश्चन है, Abhi wants to teach his 10 years old daughter to save money from the pocket money she receives. Which option is the best? यानी अभी अपनी दस वर्षीय बेटी को उसे मिलने वाले पॉकेट मनी से पैसे बचाना सिखाना चाहते हैं। कौन सा विकल्प सबसे अच्छा है? इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए आरडी अकाउंट यानी आरडी खाता, ऑप्शन बी लोन यानी ऋण, ऑप्शन सी पिग्गी बैंक यानी मुद्दा बैंक, ऑप्शन डी लोन यानी ऋण। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पिग्गी बैंक यानी मुद्दा बैंक। हमारा अगला क्वेश्चन है, Money borrowed from bank or a person is dash. यानी बैंक या व्यक्ति से उधार लिया गया पैसा है डैश कहलाता है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए टैक्स यानी कर, ऑप्शन बी गिफ्ट यानी उपहार, ऑप्शन सी इंटरेस्ट यानी ब्याज, ऑप्शन डी यानी ऋण। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी लोन यानी ऋण। हमारा अगला क्वेश्चन है, The loan can be repaid in dash. यानी ऋण को डैश में वापस किया जा सकता है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए स्मॉल अमाउंट यानी छोटी राशि, ऑप्शन बी फुल अमाउंट यानी पूरी राशि, ऑप्शन सी डिलेड यानी विलंबित, ऑप्शन डी फ्री यानी मुफ्त। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए स्मॉल अमाउंट यानी छोटी राशि। हमारा अगला क्वेश्चन है, The price we pay for borrowing money is dash. यानी पैसे उधार लेने के लिए हम जो मूल्य चुकाते हैं डैश कहलाता है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए लोन यानी ऋण, ऑप्शन बी इंटरेस्ट यानी ब्याज, ऑप्शन सी हिडन चार्जेस यानी छिपी शुल्क, ऑप्शन डी प्रोसेसिंग चार्जेस यानी प्रोसेसिंग शुल्क। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इंटरेस्ट यानी ब्याज। हमारा अगला क्वेश्चन है, Rita wants to complete her higher education from a good university. Which loan should she apply for? यानी रीता अच्छे विश्वविद्यालय से अपनी उच्च शिक्षा पूरी करना चाहती है, उसे कौन सा ऋण लेना चाहिए? इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए होम लोन यानी होम ऋण, ऑप्शन बी पर्सनल लोन यानी व्यक्तिगत ऋण, ऑप्शन सी एजुकेशन लोन यानी शिक्षा ऋण, ऑप्शन डी ऑटो लोन यानी ऑटो ऋण। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी एजुकेशन लोन यानी शिक्षा ऋण। हमारा अगला क्वेश्चन है, Priya's mother had to undergo an expensive surgery. She was able to pay for it through her dash यानी प्रिया की मां को एक महंगी सर्जरी करवानी पड़ी, उसने इसे अपने डैश द्वारा भुगतान किया। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए लाइफ इंश्योरेंस यानी जीवन बीमा, ऑप्शन बी व्हीकल इंश्योरेंस यानी वाहन बीमा, ऑप्शन सी होम इंश्योरेंस यानी घर का बीमा, ऑप्शन डी मेडिकल इंश्योरेंस यानी चिकित्सा बीमा। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मेडिकल इंश्योरेंस यानी चिकित्सा बीमा। हमारा अगला क्वेश्चन है, Knowledge and awareness of laws is called dash. यानी कानूनों के ज्ञान और जागरूकता को डैश कहा जाता है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए आरटीआई यानी RTI, option B legal literacy यानी कानूनी साक्षरता, ऑप्शन सी अवेयरनेस यानी जागरूकता, ऑप्शन डी कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन बी लीगल लिटरेसी यानी कानूनी साक्षरता। हमारा अगला क्वेश्चन है, RTI मीन्स डैश. यानी आरटीआई का मतलब डैश होता है। इसके ऑप्शंस है Option A road transport institute यानी सड़क परिवहन संस्थान। Option B right to insurance यानी बीमा का अधिकार। Option C right to inform यानी सूचित करने का अधिकार। Option D right to information यानी सूचना का अधिकार। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option D right to information यानी सूचना का अधिकार। हमारा अगला क्वेश्चन है, Online portal set up by the government to make any government-related complaints is dash. यानी सरकार द्वारा किसी भी सरकार संबंधित शिकायत को करने के लिए डैश ऑनलाइन पोर्टल है। इसके ऑप्शंस हैं option A public grievances portal यानी सार्वजनिक शिकायतों का portal, option B place grievances portal यानी जगह शिकायतों का portal, option C public informing portal यानी सार्वजनिक सूचित करने का portal, option D public information portal यानी सार्वजनिक सूचना पोर्टल। इसका सही उत्तर है option A public grievances portal यानी सार्वजनिक शिकायतों का पोर्टल। हमारा अगला क्वेश्चन है, Sudha just delivered a baby. For how can she take a maternity leave entitled to her as an employee? यानी सुधा ने हाल ही में बच्चे को जन्म दिया, वह कैसे एक कर्मचारी के रूप में अधिकृत मातृत्व छुट्टी ले सकती है? इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए दो मंथ्स यानी दो महीने, ऑप्शन बी पांच मंथ्स यानी पांच महीने, ऑप्शन सी छब्बीस वीक्स यानी छब्बीस हफ्ते, ऑप्शन डी वन ईयर यानी एक साल। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन सी छब्बीस वीक्स यानी छब्बीस हफ्ते। आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, Paul just got hired and received his employment letter. He is supposed to read it carefully and sign as it is a dash. यानी पॉल ने हाल ही में नौकरी पाई और उसने अपनी रोजगार पत्र को प्राप्त किया। उसे इसे ध्यान से पढ़ना और हस्ताक्षर करना है क्योंकि यह एक डैश है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र, option B legal binding document यानी कानूनी बाधित दस्तावेज, ऑप्शन सी मार्क्स कार्ड यानी अंक कार्ड, ऑप्शन डी पोस्टर यानी पोस्टर। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option B legal binding document यानी कानूनी बाधित दस्तावेज। मुझे उम्मीद है कि आपको यह क्वेश्चन समझ आए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। कृपया चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you all for your love and support.